व्रत में पूरे दिन की भूख मिटाएगी, बस एक कटोरी ये रेसिपी खाते ही न होगी थकान, न कमजोरी। Welcome to my channel Anmol Pak Kala. Friends, हमारी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इस स्वादिष्ट रेसिपी को बनाना कैसे है। सबसे पहले हम गैस को जलाते हैं। अब इसके ऊपर एक कढ़ाई रख देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक लीटर फुल क्रीम गाढ़ा दूध। इसमें थोड़ी सी डाल देते हैं केसर। यह बिल्कुल ऑप्शनल है, यदि आपके पास है तो डाल दीजिए, नहीं है तो आप इसके बिना भी बनाइए। अब हम इसको मध्यम आंच पर पकने के लिए रख देते हैं। अब रेसिपी के लिए हमें दो केले चाहिए। इस रेसिपी के लिए आप थोड़े ज़्यादा पके वाले केले का इस्तेमाल करते हैं तो रेसिपी का स्वाद बढ़ जाता है, क्योंकि इनकी मिठास रेसिपी में काफ़ी ज़्यादा स्वाद को बढ़ा देती है। अब हम इनका छिलका उतार लेंगे और इस तरीके से इनके पीस कट कर लेते हैं। ये केले इतने ज़्यादा सॉफ्ट हैं, इसलिए इनके छोटे पीस बनाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इस तरीके से बड़े पीस बना लिए हैं। अब हम इन्हें एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसमें थोड़ी सी बारीक कटी हुई किशमिश डालेंगे। बारीक कटा हुआ काजू और बादाम ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद का इसमें डाल सकते हैं। अब स्पून से इस तरीके से केलों को मैश कर लेते हैं। आप चाहें तो मिक्सी जार का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर केले इतने सॉफ्ट हैं, स्पून से ही अच्छे से मैश हो जाते हैं। मिक्सी जार में जब हम इनको पीसते हैं तो ये थोड़ा पेस्ट ज़्यादा पतला हो जाता है। मिठास के लिए इसमें चीनी डाल देते हैं दो चम्मच, क्योंकि केले वैसे भी थोड़ा सा मीठे हैं। आप चाहें तो चीनी की जगह पर गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यह रेसिपी गुड़ से भी बहुत स्वादिष्ट बनती है। चीनी इसमें अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब लेंगे एक कप सिंघाड़े का आटा। इसको भी डाल करके इसी में अच्छे से मिला लेते हैं। केले का जितना भी गीलापन था आटे ने सोख कर लिया है। अब हम एक कप दूध लेंगे और थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालेंगे। सारा दूध इकट्ठे डाल देंगे तो ये बैटर पतला हो जाएगा। एक चम्मच इसमें डालना है अरारोट। ये जड़ से बना होता है, इसलिए आप इसे व्रत में खा सकते हैं। जो लोग इसे नहीं खाते हैं वह लोग इसे बिल्कुल ना डालें। जो लोग खाते हैं वो डाल सकते हैं। अब हमने सारा दूध डाल दिया है और इस तरीके से एक गाढ़ा पेस्ट बनाना है। बहुत ज़्यादा इसको हम पतला नहीं रखेंगे। अब इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने अप्पे पैन लिया है। हर एक कटोरी में हमने थोड़ा थोड़ा सा घी डाल दिया है। बस दो चम्मच घी में ये रेसिपी बन करके तैयार हो जाती है। बहुत ज़्यादा घी की भी ज़रूरत नहीं होती है और ये इनमें अच्छे से पक भी जाते हैं। एक छोटा चम्मच लेना है और इस तरीके से थोड़ा थोड़ा बैटर हर एक कटोरी में डालना है। बैटर को ज़्यादा बिल्कुल ना डालें क्योंकि पकते समय ये थोड़ा सा फूलते हैं और इनका फूल करके साइज़ थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। जब ये छोटे साइज़ के रहते हैं तो देखने में ज़्यादा प्यारे लगते हैं, इसीलिए बैटर को थोड़ा ही डालें।
जब यह एक तरफ़ से सिक जाते हैं, तब हम इन्हें पलट देते हैं। इस तरीके से बहुत आसानी से ये रेसिपी बन करके तैयार हो जाती है। यदि फ्रेंड्स आपके पास अप्पे पैन नहीं है तो आप इन्हें तवे पर भी बना सकते हैं। तवे का तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ, उस पर आप कैसे बना सकते हैं। इनमें तो ये बहुत आसानी से बन जाते हैं, तवे पर भी ये बहुत आसानी से बन जाते हैं। हमने नॉन स्टिक तवा लिया है और इस पर भी थोड़ा सा घी डाल दिया है। अब इस तरीके से थोड़ा थोड़ा बैटर लेना है और डाल देना है। बैटर जितना हम कम लेते हैं, उतना ये कम दूरी में फैलते हैं। यदि हम ज़्यादा डालेंगे तो बिल्कुल इनका डिज़ाइन पूड़ी की तरह हो जाएगा फैल करके, इसीलिए बहुत थोड़ा थोड़ा ही डालना है ताकि छोटी डिज़ाइन में बने। अप्पे पैन में जब हम बैटर डालते हैं तो वो सारा इकट्ठा हो जाता है, सारे एक ही डिज़ाइन में बनते हैं, पर इसमें कुछ छोटे कुछ बड़े हो जाते हैं, कुछ ज़्यादा फैल जाते हैं, इसीलिए थोड़ा सा देखने में कम अच्छे लगते हैं, मगर आप इन्हें इस तरीके से तवे पर भी आसानी से बना सकते हैं। जितना घी अप्पे पैन में लगता है, उतना ही घी तवे के ऊपर भी लगता है। बहुत ज़्यादा इसके ऊपर भी घी लगाने की ज़रूरत नहीं होती है और ये दो से तीन मिनट में पक जाते हैं। मध्यम आंच पर ही हम इनको पकाते हैं। आंच को ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है, नहीं तो ये नीचे से जल जाते हैं। एक तरफ़ से जब ये पक जाते हैं, तब इन्हें पलट देते हैं। अप्पे पैन में तो ये आसानी से पलट जाते हैं, पर तवे के ऊपर थोड़ा सा चिपकने लगते हैं। क्योंकि जब हम बैटर को इसमें डालते हैं तो ये थोड़ा सा फैल जाते हैं, जो कि पतला हो जाता है, इसीलिए थोड़ा सा तवे के ऊपर चिपक जाता है। मैंने इस रेसिपी को तवे पर भी बनाया है, अप्पे पैन में भी बनाया है, लेकिन मुझे सबसे आसान तरीका अप्पे पैन का ही लगा है। यदि नहीं है तो तवे का ही इस्तेमाल करिए, यदि है तो अप्पे पैन में ही बनाइए, उसमें बनाना थोड़ा सा ज़्यादा ईजी होता है। दोनों तरफ़ से हमने इन्हें उलट पलट करके पका लिया है। नब्बे परसेंट ही पकाना है, बाकी का हम इन्हें दूध में पकाएँगे, इसलिए थोड़ा सा इन्हें कच्चा भी रख सकते हैं आप। तवे पर से तुरंत हटाने के बाद हम इन्हें गर्म दूध में डाल देते हैं। अब इस रेसिपी को बहुत ज़्यादा हमें पकाने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इसमें जो हमने चीज़ें डाली हैं सारी पकी हुई हैं। दूध की मिठास बढ़ाने के लिए हमने दो चम्मच चीनी का इस्तेमाल किया है। बहुत ज़्यादा चीनी भी नहीं डालेंगे, क्योंकि हमने जो इसमें अप्पे डाले थे वो भी मीठे हैं। इस रेसिपी का दूध थोड़ा सा जब गाढ़ा होता है तो खाने में ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो इसको गाढ़ा करने के लिए अभी हम इसमें कुछ चीज़ें और डालेंगे। तो यहाँ पर हमने आधा केला लिया है और थोड़े से हमने काजू और बादाम लिए हैं। आधे कप इसमें दूध डालेंगे और हम इसका एक बढ़िया सा पेस्ट बना लेते हैं पीस करके। अब हम इसे मिला देते हैं। इसमें इसको डालने से दूध में गाढ़ापन तो आता ही है और रेसिपी का काफ़ी ज़्यादा स्वाद भी बढ़ जाता है। थोड़ा सा जार में पेस्ट लगा हुआ था तो हमने चार पाँच चम्मच पानी लिया और जार को अच्छे से साफ़ करके इसी में मिला देते हैं।
अब हम इस रेसिपी को बस दो मिनट तेज़ आंच पर पकाएँगे। दूध में एक उबाल आ जाए और ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए, उतना ही हमें पकाना है। बहुत ज़्यादा देर तक अब इसे हम नहीं पकाएँगे, नहीं तो अप्पे ये जो है टूटने लगते हैं। तो इनको हम इस तरीके से तेज़ आंच पर एक उबाल आने तक पका लेते हैं। जैसे ही दूध हल्का हल्का उबलने लगता है, ये अपने आप ही गाढ़ा होने लगता है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है और जब दूध गाढ़ा हो जाता है तो देखने में भी अच्छा लगता है। तो अब आँच को बंद कर देते हैं और रेसिपी को हम सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, व्रत में खाने के लिए स्वादिष्ट रेसिपी बन करके तैयार हो गई है। हमने ऊपर से इसमें थोड़े से रोज़ पेटल डाले हैं। आप चाहें तो इसमें बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। वैसे हमने इसमें खूब सारे ड्राई फ्रूट डाले हैं तो ऊपर से डालने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बस गार्निशिंग के लिए आप थोड़े डालना चाहें तो डाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है फ्रेंड्स कि आप इस रेसिपी को व्रत में ही बनाइए। जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे और आपके घर में केले पड़े हों तो आप इस तरीके से केले की बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी बना सकते हैं। जब भी आपका मीठा खाने का मन करता है तो आप फटाफट से बिना सोचे इस रेसिपी को बना लीजिए। बहुत ही खाने में स्वादिष्ट लगती है। खुद भी खाइए और दूसरों को खिलाइए, खूब सारी तारीफ़ें पाइए। ये रेसिपी सिर्फ आपकी भूख ही नहीं मिटाती है, आपको काफ़ी सारी एनर्जी भी देती है और खाने में स्वादिष्ट भी लगती है। इसे खा करके आप अपने आप को तरोताज़ा महसूस कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारी आज की ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। मिलते हैं आपको इसी तरह की और भी लाजवाब रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।